नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा. इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की फ्यूरोबिड टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. Furobid Tablet को कैसे लेना चाहिए और Furobid Tablet की वज़़ से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Furobid Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Furobid एक brand name है Furobid Tablet के अंदर salt composition से phroxim होता है Furobid Tablet 250 Mg वब 500 Mg की strength में available है Furobid Tablet एक antibiotic दवा है Furobid Tablet का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है इसके अलावा त्वचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई infection होने पर भी Dr. Furobid Tablet को लेने की सला दे सकता है शरीर में infection होने पर बुखार हो सकता है इसलिए बुखार होने पर भी Dr. Furobit Tablet को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स हैं जिनमें आपका Dr. Furobit Tablet को लेने की सला दे सकता है। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Furobit Tablet की वज़ह से कोई Side Effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंत व्यक्तियों में Furobit Tablet की वज़ह से कुछ Side Effects हो सकते हैं। जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, तवचा पर रैशिस होना, तवचा पर खुजडी होना, वों का स्वाद खराब होना, सिरदर्ध होना, चक्कर आना, पेट में दर्ध होना और दस्थ होना आदी साइड इफेक्स फ्यूरोबिड टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं. इसके अलावा फ्यूरोबिड टैबलेट की वज़ा से महिलाओं की वजाइना से डिस्चार्ज होना और वजाइना में खुजडी होना आदी साइड इफेक्स भी फ्यूरोबिड टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की फ्यूरोबिड टैबलेट को क दॉक्तर फ्यूरोबिड दो सो पचास एमजी टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। इसलिए आपको फ्यूरोबिड टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोस में ही लेना चाहिए। कातार ज्यादा लंबे समय तक फ्यूरोबिड टैबलेट को लेने से अंटी बायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है। और अंटी बायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटि बायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और furobid tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है। इसलिए furobid tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने furobid tablet को लेने की सला दी है। furobid tablet viral infection होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि किड्नी की बीमारी से पीडिक व्यक्तियों में furobid tablet की डोज घटानी पर सकती है। अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि furobid tablet pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुक्सान पहुँचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादा तर डोक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को furobid tablet को न लेने की सलाँ देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका फ्यूरोबिड टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.